जय हिंद दोस्तों, इम्पैक्ट एकेडमी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे आप सब? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। लास्ट टाइम हम क्या कर रहे थे, वर्क एंड टाइम के कुछ क्वेश्चन किए थे हमने, उनको आगे कंटिन्यू करते हैं हम। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या बोला, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, काफी बार पेपरों में आता भी रहता है ये। एक किसी काम को पूरा करने में बीस से दस दिन अधिक समय लगाता है, दोनों मिलकर उस काम को बारह दिन में पूरा करते हैं, तो ए अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा? देखो क्या बोला, ए किसी काम को पूरा करने में बी से अधिक, बी यदि एक्स दिन लगाता है तो ए कितना लगाएगा भाई, एक लगाएगा दस दिन अधिक, ए कितना लगाएगा, दस दिन अधिक लगाएगा। दोनों मिलकर कितने दिन में, बारह दिन में करेंगे। इधर डिटेल में करेंगे तो ऐसे करना पड़ेगा। देखो ए करेगा, बी कर, ए करेगा एक्स प्लस का टेन और ये करेगा एक बटे एक्स और समय कितना एक बटे बारह। तो यहाँ से एलसीएम क्या आएगा, एक्स, एलसीएम क्या हो गया यहाँ से, एक्स इंटू एक्स प्लस का टेन एलसीएम है, गुणा करो एक्स, एक्स प्लस का टेन बराबर एक बटे में बारह। तो कितना हो गया ये, ये उस साइड चला जाएगा और ये कितना हो गया हमारा दो एक्स प्लस का टेन, ठीक है, बारह को यहाँ ले आओ, बारह के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसको उस साइड ले जाओ, एक्स स्क्वायर प्लस का टेन एक्स, अंदर गुणा कर दी और मैं वहां ले गया, बारह को इस साइड ले आया, ठीक है। अब देखो गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा ये भाई, ये हो जाएगा अपना चौबीस एक्स प्लस का एक सौ बीस बराबर एक्स स्क्वायर प्लस का टेन एक्स, ठीक है। अब इसको उस साइड लेके जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा, क्या बचेगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर माइनस का, ये घटेगा कितना आ जाएगा चौदह एक्स प्लस माइनस का एक सौ बीस बराबर है जीरो। ऐसे दो नंबर सोचो जिसकी गुणा तो एक सौ बीस हो और जोड़ या अंतर चौदह हो। बीस छिका एक सौ बीस होता है ना, बीस छिका एक सौ बीस है ना, बीस छिका एक सौ बीस, इसका मतलब टुकड़ा क्या बनेगा हमारा, माइनस का बीस और प्लस का छः, तो x माइनस का बीस और x प्लस का छः, तो x की वैल्यू बीस आ जाएगी, क्योंकि माइनस में तो आप लेंगे नहीं, माइनस में तो लेना नहीं है, तो x की वैल्यू क्या आई बीस, मतलब b जो है उस काम को कितने दिन में करता है, बीस दिन में करता है। तो a कितने दिन में करेगा भाई, a करेगा तीस दिन में, दस दिन अधिक लेता है। तो किसका पूछा आपसे, आपसे a का पूछा गया है, तो आंसर क्या हो जाएगा, तीस दिन आ जाएगा। इतनी बात क्लियर है सबको, कोई दिक्कत तकलीफ? आप इसको बाई ऑप्शन करना वो जल्दी होगा आपसे। बाई ऑप्शन से कैसे, देखो आप बाई ऑप्शन से कैसे करोगे, बाई ऑप्शन से ऐसे करोगे, देखो ए का आपने तीस उठाया तो बी कितना मानना पड़ेगा आपको? बीस मानना पड़ेगा, क्योंकि बी जो ए जो है दस दिन अधिक समय लेता है, ठीक है। तो दोनों का देखो, दोनों का एलसीएम कितना आएगा यहाँ से साठ, भाग करो दो और तीन, दोनों मिलकर इसने बोला दोनों मिलकर बारह दिन में करते हैं। देखो फिर दोनों मिलकर क्या बारह दिन में करते हैं? बिल्कुल करते हैं। तो हमारा उत्तर बिल्कुल सही है। क्या ए उस काम को कितने दिन में करेगा? तीस दिन में करेगा। और कोई ऑप्शन उठा के देख लो, उससे बात बनेगी नहीं हमारी, ठीक है ना। तो ऐसा ऑप्शन लेना है यहाँ पर आपको। जैसे ए का पूछा तो ए को तीस मान लो, उसको कितना मानोगे? दस कम मानोगे, क्योंकि ये ए जो है दस दिन अधिक समय लेता है। तो ये हो जाएगा अपना बीस, ठीक है। दोनों का एलसीएम कितना आया? साठ, तीस से भाग करेंगे दो, बीस से भाग करेंगे तीन, दोनों मिलकर उस काम को बारह दिन में करते हैं। इसने बोला दोनों मिलकर उस काम को बारह दिन में करते हैं, तो हमारा आंसर बिल्कुल सही है कि ए जो है वो कितना है? तीस दिन आएगा। बी का पूछे तो आंसर आएगा बीस दिन। डिटेल में ऐसे दोबारा देख लो, ए करता है मान लो एक्स दिन में, ए उस काम को एक्स दिन में करता है तो बी, और ए कितने दिन में करेगा? दस दिन अधिक दिन में करेगा, और दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करते हैं? बीस दिन, बारह दिन में करते हैं। तो समय जो है क्षमता का उल्टा होता है, तो इनकी क्षमता हमने बना ली है यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से एलसीएम क्या आएगा? यहाँ से एलसीएम आएगा एक्स इंटू एक्स प्लस का टेन, एक्स के साथ गुणा कर दो, यहाँ पे इसके साथ गुणा कर दो, नीचे नंबर बच जाएगा हमारा, इस पूरे को उस साइड ले गया, बारह को मैं इस साइड ले आया, एक्स और एक्स दो एक्स प्लस का टेन, बारह के साथ मल्टीप्लाई की, इसको उस साइड ले गया मैं, ठीक है। ये प्लस चौदह है, चौबीस उस साइड जाके घट जाएगा, ये माइनस का भी एक सौ बीस हो जाएगा। ऐसे दो नंबर सोचो, जिसकी गुणा तो कितनी हो, गुणा एक सौ बीस हो, अंतर या जोड़ चौदह हो, तो बनेगा बीस चिका एक सौ बीस। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या निकल के आई हमारी, पॉजिटिव वैल्यू बीस आई है, एक्स दूसरा नेगेटिव आएगा, नेगेटिव हम लेते नहीं है, ठीक है, नेगेटिव को नहीं लेंगे। तो इसका मतलब बी उस काम को कितने दिन में करता है, एक्स कौन था, बी, बी उस काम को बीस दिन में करता है, और ए उस काम को कितने दिन में करेगा, तीस दिन में करेगा, ठीक है। नेक्स्ट ऐसा ही क्वेश्चन है, करके देखो। ए और बी, ए, ए किसी काम को पूरा करने में बी से पाँच दिन अधिक समय लेता है, दोनों मिलकर उस काम को छह दिन में करते हैं, तो ए अकेले उस काम को कितने दिन में करेगा। देखो जैसे ए आपको मान लेते हो, माना ए दस दिन में करेगा, ए दस दिन में करेगा तो बी कितने दिन में करेगा भाई, पाँच दिन। ए किसी काम को पूरा करने में बी से पाँच दिन अधिक समय लेता है, तो ये पाँच आएगा। दोनों का लघुत्तम क्या आया, दस, एक और दो, तो दोनों मिलकर, दोनों मिलकर क्या, दोनों मिलकर आपका, दोनों मिलकर उस काम को छह दिन में करते हैं, तो ये उत्तर तो नहीं हो सकता हमारा। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। मान लो आप ए को लेते हो पंद्रह और बी को कितना लेना पड़ेगा आपको दस, पाँच दिन अधिक समय लेता है, तो लघुत्तम आया तीस, भाग करो दो और तीन, ठीक है, दो और तीन दोनों मिलकर, दोनों मिलकर देखो तीस बटे में पांच, दोनों मिलकर छह दिन आ रहा है। इसने यही बोला दोनों मिलकर छह दिन में करते हैं, तो इसका मतलब ये कब आया, जब हमने ए को कितना लिया भाई, ए को जब हमने पंद्रह लिया, तो इसका मतलब ए उस काम को पंद्रह दिन में करेगा भाई, ठीक है। माना जो है ए पंद्रह दिन में करता है तो बी कितना करेगा, पाँच दिन कम लेगा, क्योंकि ए को काम पूरा करने में बी से पाँच दिन अधिक समय लेता है, तो ये पंद्रह दिन में करता है तो ये दस दिन में करेगा, ठीक है ना। ऑप्शन से कर सकते हो आप इसको, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, पंद्रह हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है भाई, कोई दिक्कत तकलीफ आप इसको बाई ऑप्शन करना जल्दी हो जाएगा आपके लिए। नेक्स्ट क्या बोला इसने, ए और बी एक साथ मिलकर किसी काम का सत्ताईस, तेरह बटे, सत्रह बटे तेईस काम करते हैं। ए और बी दोनों मिलकर सत्रह बटे तेईस काम करते हैं, ठीक है। बी और सी मिलकर उसी काम का पंद्रह बटे तेईस करते हैं। बी और सी दोनों मिलकर पंद्रह बटे तेईस काम करते हैं। मतलब क्या है, मतलब ये हुआ कि जो कुल काम है वो तेईस है। कुल काम कितना मान लें, कुल काम हम मान लेते हैं तेईस। कितना मान लेते हैं भाई, तेईस मान लेते हैं। कुल काम कितना है, तेईस है। तेईस काम कुल है, तो सत्रह इसने ए और बी ने किया, तो बाकी कितना बच गया भाई, छह काम किसने किया, ये छह काम सी ने किया होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तेईस में से पंद्रह काम बी और सी ने किया, तो बाकी का जो आठ काम हो किसने किया होगा, आठ काम ए ने किया होगा, क्योंकि यहाँ पर ए नहीं है, यहाँ पर ए और बी है तो सी नहीं है, तो सी ने कितना काम किया होगा, छह काम किया होगा, ठीक है। अब आपको ए और बी का पता है, सॉरी ए और सी का पता है भी, ए करता है कितना काम, ए करता है आठ काम और सी करता है छह काम, काम हो गया चौदह। कितना काम हो गया, चौदह काम हो गया, तो बच गया बी का काम। तेईस में से यदि दोनों का काम घटा दूं, तेईस में से दोनों का काम घटा दूं तो किसका बच जाएगा, ये ये बी का बच जाएगा। कितना काम, नौ काम बच जाएगा। क्या पूछा आपसे, तो एबीसी के द्वारा किए गए काम का अनुपात बताओ। तो एबीसी कितना काम करते हैं वो बताना है आपको। ए कितना काम करता है भाई, ए करता है अपना आठ काम, बी करता है नौ काम और सी करता है छह काम। क्या ये है किसी ऑप्शन में, आठ नौ और छह, बिल्कुल है, तो सी ऑप्शन आ जाएगा हमारा, आठ नौ और छह। इतनी बात क्लियर है सबको, ठीक है ना, समझ गए ना बातें, बिल्कुल सिंपल है। दोबारा देखो, देखो क्या बोला इसने, भाई ए और बी दोनों मिलकर सत्रह बटे तेईस काम करते हैं। सत्रह बटे तेईस का मतलब है कुल काम कितना है? तेईस। कुल काम तेईस है, जिसमें से ए और बी ने कितना हिस्सा कर दिया? सत्रह हिस्सा कर दिया। तो बाकी का हिस्सा किसने किया होगा? सी ने किया होगा, सिंपल सी बात है। भाई कुल काम है तेईस, कुल काम कितना है? तेईस है, मैंने यहाँ पे भी लिख रखा है। ए और बी ने उसमें से कितना काम कर दिया? पंद्रह काम कर दिया, तो बच गया कितना भाई? हमारा अठारह काम बच गया है, बाकी आठ काम बच गया। ये किसना किसने किया होगा? यहाँ पर कौन नहीं है? ए नहीं है, तो ए ने किया होगा। आपको ए का पता है, सी का पता है, आपको ए का पता है, सी का पता, तो दोनों ने कितना काम कर दिया? चौदह काम कर दिया दोनों ने। किसने? ए ने और सी ने। ए और सी चौदह काम कर सकते हैं तेईस काम में से, तो बाकी काम किसने किया होगा? बी ने किया होगा। ये चौदह काम को घटा दें यदि सबके काम में से, तो किसका काम आ जाएगा? यहाँ से बी का काम आ जाएगा। तो बी का काम आ गया, ये ये बी का काम है, ये आपका ए का काम है और ये अपना सी का काम है, ये अपना बी का काम है। तो ए का काम लिख दो, ए का काम कितना है आठ, बी का काम कितना है नौ और सी का काम कितना छः, आठ नौ छः, तीनों मिलकर जो काम का अनुपात होगा वो क्या बनेगा? आठ नौ और छः बनेगा। ठीक है, क्लियर इतनी बात। नेक्स्ट, ए किसी काम का दो बटे पांच भाग, ऐसे क्वेश्चन हमने पहले भी किए थे। ए किसी काम का दो बटे पांच भाग नौ दिनों में समाप्त करता है, तब वह बी को बुलाता है तो मिलकर काम को छह दिनों में पूरा करते हैं, तो बी अकेले उस काम को कितने दिनों में पूरा करेगा? बी का आपसे पूछा गया है, बताओ। देखो ए जो है, ए दो बटे पांच भाग काम करता है नौ दिन में, तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? एक क्या है पूरा काम, तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? नौ बटे दो, पांच ऊपर चला जाएगा, पैंतालीस बटे दो दिन में करेगा। पूरा काम जो है ए है पैंतालीस बटे दो दिन में करेगा। ठीक है, शेष काम कितना बच गया? शेष काम बच गया, काम था एक, दो बटे पांच हो गया तो बच गया तीन बटे में पांच। ये कौन करेगा? इसको करेंगे ए और बी दोनों। ठीक है, छह दिन में ए और बी दोनों ए और बी जो दोनों हैं तीन बटे पांच भाग करते हैं कितने दिन में? छह दिन में। तो पूरा काम कितने दिन में करेंगे? छह बटे तीन, पांच ऊपर चला जाएगा, दस दिन में करेंगे। कौन करेंगे? दोनों। आपको यहां से ए का पता चल गया, आपको ए और बी का पता चल गया। भाई ए जो है पूरा काम पैंतालीस बटे दो दिन में करता है और दोनों मिलकर दस दिन में करते हैं, तो बी का पता कर लोगे? बी का पता करें, बी का पूछा आपसे, देखो आपको दोनों का पता है कितने दिन में? दस दिन में। आपको ए का पता है कितना? पैंतालीस बटे दो दिन में। तो दोनों का लघुत्तम आएगा नब्बे, कितना आएगा? नब्बे। भाग करो नौ, भाग करोगे पैंतालीस से करेंगे दो, दो दूनी चार, ठीक है। अब दोनों काम कितना करते हैं? पांच। ए कितना काम करता है भाई? चार। इसका मतलब आपको पता चला कुछ? क्या आपको ये पता चला क्या बी कितना काम करता होगा? भाई दोनों करते हैं नौ काम, अकेला करता है चार काम, इसका मतलब पांच काम कौन करता होगा? बी करता होगा। बी की जो कैपेसिटी वो कितनी है भाई? बी की जो क्षमता है वो कितनी है? पांच की है। तो बी उस काम को, काम कितना? नब्बे, पांच के हिसाब से कितने दिन में कर देगा? अठारह दिन में कर देगा। तो बी जो है अकेले उस काम को अठारह दिन में पूरा कर देगा। कितने दिन में पूरा कर देगा भाई? अठारह दिन में पूरा कर देगा। इतनी बात क्लियर है? दोबारा देखो, ए किसी काम का दो बटे पांच भाग करता है नौ दिन में, तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? पैंतालीस बटे में नौ, पैंतालीस बटे दो दिन में। ए काम था दो बटे पांच भाग, एक में से घटाएंगे तो कितना बच जाएगा? पांच। या ये समझ लो काम था पांच, दो हिस्सा हो गया तो बच गया कितना हिस्सा भाई? तीन हिस्सा हमारा बच गया है, ठीक है। अब देखो तीन बटे पांच हिस्सा बचा हुआ, इसको कौन करेगा? इसको करेंगे कौन? ए और बी दोनों। कितने दिन में? छह दिन में। तो पूरा काम कितने दिन में करेंगे? एक का मतलब है पूरा काम, पूरा काम ये दोनों करेंगे दस दिन में। दोनों का पता है, अकेले का पता है, दोनों का कंपेयर कर लो। यहाँ पर दोनों का एलसीएम कितना आएगा? ऊपर वाले का लघुत्तम लेते हैं नब्बे आएगा, दस से भाग करेंगे नौ, पैंतालीस से भाग करेंगे तो दो और दो दूनी चार, ठीक है। अब देखो यहां से हम पता करते हैं, देखो दोनों नौ काम करते हैं, अकेला चार काम करता है, इसका मतलब पांच काम कौन करता होगा यहां पर? पांच काम कौन करता होगा भाई? पांच काम वो करता होगा जो यहां पर इन दोनों में शामिल नहीं है। इन दोनों में यहां पर कौन नहीं है? बी नहीं है। यहां पर बी नहीं है तभी तो यहां पर काम फालतू, यहां पर बी है तभी तो फालतू काम हो रहा है। पांच काम, बी की कैपेसिटी कितने की है? पांच की है, ठीक है ना। तो पांच को, नब्बे काम को पांच के हिसाब से कितने दिन में कर देगा ये? अठारह दिन में पूरा कर देगा, ठीक है। कर लोगे इस तरीके से। नेक्स्ट करो, ऐसा ही क्वेश्चन है।
देखो ए और बी दोनों एक साथ मिलकर किसी काम को बारह दिन में पूरा करते हैं, ठीक है। दोनों मिलकर एक साथ काम शुरू करते हैं, आठ दिन बाद एक काम छोड़ देता है। देखो ए और बी दोनों मिलकर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बारह दिन में काम करते हैं, एक दिन में कितना काम करते होंगे फिर? एक बटे बारह काम करते होंगे। दोनों ने मिलकर कितने दिन काम किया? आठ दिन काम किया। तो आठ दिन में कितना काम किया होगा? आठ बटे बारह काम किया होगा, मतलब दो बटे तीन काम किया होगा भाई, सीधी सी बात यही, ठीक है। दोनों ने मिलकर काम किया, दोनों ने मिलकर काम किया आठ दिन, ए उसके आठ दिन के बाद ए छोड़ के चला गया, रह गया बी, बी ने ये काम किया दस दिन में, ठीक है। अब देखो एक दिन में एक बटे बारह काम करेंगे तो आठ दिन में कितना काम करेंगे? आठ बटे बारह काम करेंगे, मतलब दो बटे तीन काम हो गया है, तो बच गया कितना काम भाई? शेष काम कितना बच गया? कुल काम एक है, दो बटे तीन हो गया, तो बच गया एक बटे तीन काम। इसको कौन करेगा? अकेला बी, ठीक, अकेला बी करेगा कितने दिन में? दस दिन में। मतलब यदि बी एक तिहाई काम दस दिन में करता है तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? तीस दिन में, तीस दिन में करेगा। बस फिर ये अपना बी का समय आ गया है, बी का समय आ गया हमारा। अब आपको ए और बी दोनों का पता है, ए और बी दोनों का पता है, ए और बी दोनों मिलकर कितने दिन में करते हैं? बारह दिन में करते हैं। ए अकेले, बी अकेले उस काम को कितने दिन में करता है? तीस दिन में करता है। तो दोनों का लघुत्तम कितना आएगा भाई? दोनों का लघुत्तम आएगा यहाँ से अपना साठ, दोनों का लघुत्तम कितना आएगा? साठ, पांच और दो, पांच और दो, दोनों कितना काम करते हैं? पांच काम करते हैं। और बी अकेला कितना काम करता है? दो काम करता है। बी अकेला कितना काम करता है भाई? दो काम करता है। इसका मतलब ए कितना काम करता होगा? तीन काम करता होगा। ए कितना काम करता होगा? तीन काम करता होगा। ए की जो क्षमता वो तीन की है, ठीक है। तो साठ बटे तीन बोले तो बीस दिन में करता होगा, ठीक है। आपको ए का पता चल गया है बीस दिन में करता है, और बी का आपको पहले ही पता था बी कितने दिन में करता है, तीस दिन में ऊपर निकाला हमने। तो दोनों मिलकर अलग अलग बीस और तीस उत्तर आ जाएगा हमारा, बीस और तीस, ठीक है। या आप ऑप्शन से भी कर सकते थे यहाँ पर एक बार, तो देख सकते हो भाई, कई बार फिर ऑप्शन में कई बार गड़बड़ हो जाती है। अब दोनों का यदि देखोगे तो दोनों मिलकर यहाँ से कितने दिन में करते हैं, दोनों मिलकर यहाँ से चेक करोगे तो बारह दिन में करते मिलेंगे आपको। उत्तर हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है ना, बीस और तीस दिन।
कर लोगे भाई? नेक्स्ट, ए और बी दोनों एक साथ मिलकर किसी काम को छह दिन में पूरा करते हैं, दोनों मिलकर एक साथ काम शुरू करते हैं, चार दिन बाद ए काम छोड़ देता है, शेष काम बी के द्वारा पांच दिन में किया जाता है, तो ए और बी अलग अलग उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? ऐसा ही क्वेश्चन है, सेम टू सेम करो। देखो ए और बी दोनों मिलकर छह दिन में करते हैं तो एक दिन में कितना काम करेंगे भाई? एक बटे छह काम करेंगे, एक दिन में छह काम करेंगे। दोनों मिलकर कितने दिन काम करते हैं? चार दिन काम करते हैं। दोनों मिलकर कितने दिन काम करते हैं? चार दिन काम करते हैं, ठीक है। दोनों मिलकर चार दिन काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद शेष काम को बी पांच दिन में पूरा करता है। बी कितने दिन में करता है? पांच दिन में, ठीक है। शेष काम को बी करता है पांच दिन में, ठीक। अब दोनों एक दिन में एक बटे छह काम करेंगे तो चार दिन में कितना काम करेंगे भाई? चार बटे छह काम करेंगे। कितना काम करेंगे? चार बटे छह, मतलब दो बटे तीन काम तो हो जाएगा हमारा। कितना काम हो जाएगा? दो बटे तीन काम हो जाएगा, ठीक है। अब देखो शेष काम कितना बच गया यहां से? शेष काम बच गया भाई एक बटे में तीन, एक बटे तीन बच गया। इसको कौन करेगा? बी करेगा। कौन करेगा इसको? बी करेगा। और कितने दिन में करेगा? पांच दिनों में पूरा करेगा। कितने दिन में? पांच दिन। देखो बी यदि एक तिहाई काम पांच दिन में करता है तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? पांच बटे एक गुना में तीन, पंद्रह दिन में करेगा पूरा काम, ठीक है। अब आपको बी का पता है, आपको दोनों का पता है, दोनों का भी तो पता है हमें, शुरुआत में दे रखा था ये। ए का और निकाल लो बस। ए और बी का आपको पता है कितने दिन में? छह दिन में। आपको पता है बी पंद्रह दिन में। लघुत्तम कितना आएगा? तीस। भाग करो, भाग करें तो कितना हो जाएगा? पांच। भाग करो तो कितना हो जाएगा? दो। अब यहां से देखो आप, यहां से देखोगे आप, देखो भाग करो, ये कंपेयर करोगे तो ये दोनों कितना काम करते हैं भाई? पांच काम करते हैं। अकेला कितना काम करता है? यहां से दो काम करता है, तो इसका मतलब तीन काम फालतू है। यहां पर कौन करता होगा इसको? ए करता होगा। तो ए की जो क्षमता है वो कितने काम की है भाई? तीन काम करने की क्षमता है। कितना काम करने की क्षमता है? तीन की। तो ए जो है तीस काम को तीन के हिसाब से कितने दिन में लपेट देगा? दस दिन में कर देगा उसको।
तो अब ए का पूछा था, बी का पता था, तो आपको ए का पता चल गया है कितना, दस दिन, बी का आपको पता ही था कितना, पंद्रह दिन में, तो यही तो पूछा था। तो ए और बी अलग अलग उस काम को दस और पंद्रह दिन में पूरा कर देंगे। तो कौन सा ऑप्शन हमारा, ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से। इतनी बात क्लियर है सबको, इसमें कोई दिक्कत तकलीफ तो बताएं, बिल्कुल सिंपल है, कोई लंबी चौड़ी कहानी नहीं है इसकी, ठीक है ना। इस तरीके से करना है भाई। देखो ए और बी दोनों मिलकर छः दिन में करते हैं तो एक दिन में कितना काम करेंगे, एक बटे छः, क्योंकि समय का उल्टा हमेशा काम होता है, तो एक बटे छः करेंगे तो काम बन जाएगा यहाँ से हमारा, ठीक है। एक, एक दिन में एक बटे छः काम करेंगे तो चार दिन में चार बटे छः काम करेंगे, मतलब दो बटे तीन काम हो चुका है। यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक कितना काम हो चुका है, दो बटे में तीन काम हो चुका है। बाकी काम ए छोड़ के चला गया, बी करेगा, कितने दिन में करेगा, एक तिहाई काम, मतलब तीन में से दो हिस्सा हो चुका है, बच गया एक हिस्सा। इसको कौन करेगा, बी करेगा, कितने दिन में, पाँच दिन में, स्पेशल बोला इसमें। तो एक तिहाई काम पाँच दिन में करता तो पूरा काम कितने दिन में करेगा, मतलब काम का तीसरा जो हिस्सा है वो पाँच दिन में होता है तो पूरा काम कितने दिन में होगा भाई, पंद्रह दिन में पूरा होगा। कितने दिन में होगा, पंद्रह दिन में, ठीक है। ए और बी का पता चल गया आपको, ए और बी का पता था और बी का पता चल गया, तो यहाँ से हमें पता है भाई जो है दोनों मिलकर छह दिन में, अकेला पंद्रह दिन में, दोनों का लघुत्तम आया तीस, भाग करेंगे पाँच, भाग करेंगे दो। अब दोनों कितना काम करते हैं, पाँच, अकेला कितना काम करता है, दो, तो इसका कंपेयर करें तो तीन काम यहाँ पर फालतू है, तो इसका मतलब कौन करता होगा उसको, ए करता होगा। ए की जो कैपेसिटी हो कितनी है भाई, ए की जो कैपेसिटी हो कितनी है, तीन की है, तो तीन के हिसाब से तीस काम को कितने दिन में कर देगा, काम कितना करना है, तीस, तीस काम को कितने दिन में कर देगा, दस दिन में कर देगा। तो दस दिन ए लगाता है, पंद्रह दिन बी लगाता है, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा हमारा यहाँ से, पहला ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। कर लोगे ना इस तरीके से, दस और पंद्रह हमारा आंसर हो जाएगा भाई। कोई दिक्कत तकलीफ, बिल्कुल सिंपल है। नेक्स्ट, ए और बी दोनों एक साथ मिलकर किसी काम को बारह दिन में पूरा करते हैं, दोनों मिलकर एक साथ काम शुरू करते हैं, चार दिन बाद दोनों काम छोड़ देते हैं, शेष काम को सी दस दिन में पूरा करता है, तो सी अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा। A and B both can do a piece of work in twelve days, they start working together, four days later both left the work, ठीक है। The remaining work done by C in ten days, then how many days C alone will complete the work. बताओ, सी का ही पूछा आपसे, ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन हो गया। फिर देखो क्या बोला इसने, ए और बी दोनों मिलकर एक साथ किसी काम को बारह दिन में करते हैं। देखो ए और बी दोनों मिलकर एक साथ कितने दिन में करते हैं भाई, बारह दिन में करते हैं। एक दिन में कितना काम कर देंगे फिर, एक बटे बारह काम कर देंगे, ठीक है, बारह काम कर देंगे। अब देखो दोनों मिलकर काम शुरू करते हैं, चार दिन बाद दोनों काम छोड़ देते। देखो दोनों ने मिलकर काम किया, चार दिन तक काम किया, फिर दोनों काम छोड़ के चले गए, सी ने किया बाकी काम, कितने दिन में, दस दिन में पूरा किया, ये बोला इसने, ठीक। तो एक दिन में एक बटे बारह काम करेंगे तो मिलकर कितने दिन किया, चार दिन, तो चार दिन में कितना करेंगे, चार बटे बारह काम करेंगे, चार बटे बारह बोले तो एक तिहाई काम करेंगे, काम का तीसरा हिस्सा करेंगे। तो बच गया कितने हिस्से भाई, दो हिस्से हमारे बच गए हैं। दो हिस्से कौन करेगा, शेष बच गया अपने पास, जो कौन करेगा उसको सी करेगा। काम है एक, एक तिहाई हो गए तो बच गया दो तिहाई, या ये कह लो काम है तीन, एक हिस्सा हो गया, बच गया दो हिस्सा। इसको कौन करेगा, सी करेगा। इसको सी करेगा कितने दिन में, इस काम को सी जो है दो तिहाई काम करता है कितने दिन में, इस बचे हुए काम को करेगा सी अकेले दस दिन में। तो पूरा काम कितने दिन में करेगा, एक क्या अपना पूरा काम है, एक लिख लो तीन लिख लो, मर्जी आपकी है। यहाँ दो रखोगे तो फिर आप तीन का भी पूछ सकते हो। यहाँ से दस बटे में दो बटे तीन होता है तो तीन कहाँ चला जाएगा भाई, आपका ऊपर चला जाएगा ना भाई। कितने दिन में कर देगा, पंद्रह दिन में कर देगा, ये आंसर हो जाएगा। सी अकेले उस काम को कितने दिन में कर देगा, पंद्रह दिन में कर देगा। आ रही बात समझ में, कर लोगे, इस तरीके से करना है, ठीक है, हो जाएगा ना। नेक्स्ट क्या बोला इसने, ए और बी दोनों एक साथ मिलकर, ऐसा ही क्वेश्चन है, सेम टू सेम, उतार सकते हो इसको, कोई दिक्कत नहीं है, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है, ठीक है ना, बाद में भी आप देख सकते हो इसको, ठीक है। ए और बी दोनों एक साथ मिलकर, ए और बी दोनों एक साथ मिलकर किसी काम को बारह दिन में करते हैं, दोनों मिलकर एक साथ काम शुरू करते हैं, छह दिन बाद सी को बुलाकर काम को चार दिन में पूरा करते हैं, तो सी अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा, बताएँ भाई। अब की बार सी आया साथ में, दो ये दो, दो दिन बाद, तो चार लिख रखा ना यहाँ पर, दो दिन बाद सी को बुलाकर काम को चार दिनों में पूरा करते हैं। देखो ए और बी दोनों मिलकर काम कर रहे थे, दो दिन काम किया, दो दिन बाद सी को बुलाया और तीनों लग गए, काम को चार दिन में पूरा करते हैं, चार दिनों में और पूरा करते हैं, ठीक है। तो सी अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा? देखो तो ए और बी दोनों मिल, ए और बी का दे रखा आपको, ए और बी दोनों मिलकर बारह दिन में करते हैं, तो एक दिन में कितना काम कर देंगे? एक बटे बारह काम कर देंगे। ए और बी की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। अब दोनों ने मिलकर कितने दिन काम किया? दोनों ने मिलकर कितने दिन काम किया? हाँ भाई बता सकते हो कि दोनों ने मिलकर कितने दिन काम किया? दो दिन नहीं, दोनों ने मिलकर किया छह दिन, क्योंकि दो दिन तो यहां काम किया, तो यहां पर भी तो है भाई ए और बी, देखो ध्यान से, ए और बी यहां पर भी तो है हमारा, ए और बी यहां पर है चार दिन। तो देखा जाए तो यदि हम पूरे काम में से ए और बी का हिस्सा निकाल दें तो बाकी किसका बच जाएगा? वो सी का बच जाएगा, सिंपल सी बात है। यदि देखो ए और बी यहां पर भी है और यहां पर भी है, तो ए और बी ने मिलकर काम किया, छह दिन तो काम किया ना भाई, काम पूरा पूरा किया है तो छह दिन तो काम किया ही है, छह दिन तो थे ये दोनों के दोनों, तो छह दिन में कितना काम किया वो चेक कर लो। छह बटे बारह मतलब आधा काम किया। आधा काम यदि उसमें से ए और बी ने किया हो, आधा काम यदि ए और बी ने किया हो तो शेष काम किसने किया होगा? शेष काम सी ने किया होगा। कितना? आधा, आधा काम किया, ठीक है ना। अब क्या बोला इसने, सी अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा? सी अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा? देखो सी जो है आधा काम करता है कितने दिन में? आधा काम किया इसने, चार दिन तो काम किया इसने, आधा काम यदि चार दिन में करता है, सी चार दिन तो लगा था ना भाई, क्योंकि देखो दो दिन ये लगे, चार दिन तीनों लगे, तब जाके काम पूरा हुआ है। यहां पर काम पूरा हो चुका है, ठीक है, यहां पर काम पूरा हो चुका है, ठीक है ना। तो चार दिन काम किया होगा सी ने, तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? एक क्या है अपना पूरा काम, तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? चार बटे एक गुना में दो, आठ दिन में पूरा करेगा। आधा काम चार दिन में, पूरा काम आठ दिन में, नॉर्मल सी बात है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा हमारा? सी हो जाएगा। ये बात ध्यान रखना, कई बार क्या है कि बच्चा यहाँ पर दो ले लेता है, ठीक है, बच्चा यहाँ पर कई बार दो रख लेता है, वो गलत हो जाएगा आपका, दो नहीं रखना है यहाँ पर, ठीक है ना। इतनी बात क्लियर है भाई, दो नहीं रखना है आपको, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्या कराइए, ए और बी दोनों मिलकर किसी काम को बीस दिनों में पूरा करते हैं, दोनों मिलकर एक साथ काम शुरू करते हैं, तीन बा-, तीन दिन बाद सी को बुलाकर काम को बारह दिन में पूरा करते हैं, तो सी अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा? बताओ। ऐसा ही क्वेश्चन है। देखो ए और बी दोनों मिलकर बीस दिनों में पूरा करते हैं, तो एक दिन में कितना काम करेंगे भाई? एक बटे बीस काम करेंगे, ठीक है। दोनों ने मिलकर एक साथ काम शुरू करते हैं, तीन दिन बाद सी काम, सी को भी बुलाते हैं, ठीक है। यहां पर दोनों ने मिलकर काम किया, तीन दिन तक काम किया, ठीक है। उसके बाद सी को भी बुला लिया इन्होंने, किसको बुला लिया? सी को भी बुला लिया, तीनों मिलकर लगे और काम बारह दिन में और पूरा हो गया। कितने दिन में हो गया? बारह दिन में, ठीक है। काम हो गया बारह दिन में पूरा, ठीक है। अब देखा जाए तो ए और बी ने, यदि देखा जाए तो ए और बी ने कितने दिन काम किया है? पंद्रह दिन काम किया है। ए और बी की बात करें आप, एक दिन में एक बटे बीस काम करते हैं, तो पंद्रह दिन में कितना काम करेंगे? पंद्रह बटे बीस काम करेंगे। पंद्रह बटे बीस का मतलब तीन बटे में चार काम करेंगे। काम कितना बच गया? काम बच गया एक बटे चार। शेष काम कितना बच गया भाई? एक बटे चार। एक बटे चार काम बच गया। कौन करेगा इसको? इसको करेगा सी। कितने दिन में कर देगा? सी ने कितने दिन काम किया? बारह दिन किया है, बारह दिन में कर देगा। एक चौथाई काम बारह दिन में करता है तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? बारह बटे एक गुणा में चार, कितने दिन में? अड़तालीस दिन में। ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये पूरा काम है।
ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन है हमारा? डी ऑप्शन है, ठीक है ना। तो पूरा काम जो सी है उसको कितने दिन में कर सकता है अकेले? अड़तालीस दिन में पूरा कर सकता है। आ रही बात समझ में? दोबारा देखो, दोनों मिलकर बीस दिन में काम करते हैं तो एक दिन में कितना काम करेंगे? एक बटे बीस काम करेंगे। दोनों मिलकर देखा जाए तो बी और ए और बी ने कितना काम किया होगा? शुरू से अंत तक काम कर रहे हैं ये, शुरू से अंत तक काम किया होगा तो अपने हिस्से का, इन्होंने अपने हिस्से का पंद्रह दिन काम किया, पंद्रह दिन में एक दिन में एक बटे बीस करें तो पंद्रह दिन में तीन बटे में चार काम कर देंगे। तीन बटे चार मतलब पूरे काम में से, मतलब काम अपना एक, पूरा काम कितना मानते हैं हमेशा हम, पूरा काम हम मानते हैं एक, एक में से एक चौथाई काम कर दिया, सॉरी तीन चौथाई काम कर दिया, बच गया अपना एक चौथाई काम। एक चौथाई काम कौन करेगा? उसको सी करेगा। तो सी करेगा कितने दिन में करेगा? बारह दिन में करेगा, क्योंकि बारह दिन ही लगा हुआ था। तो पूरा काम कितने दिन में कर सकता है वो? अड़तालीस दिन में कर सकता है। इतनी बात क्लियर है भाई, ठीक है, कोई दिक्कत? तो आज इतना ही करेंगे हम, बाकी अगली क्लास में करेंगे, ठीक है, नए टॉपिक के मतलब इसी आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, इसी टाइप के क्वेश्चन और भी लेके आएंगे आपके लिए, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।